नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। यूएई की यात्रा के बाद qatar के दौरे पर पहुंचे प्रधानमंत्री मोदी, हुआ भव्य स्वागत। pm modi ने की अमीर शेख तमीम से मुलाकात, कहा मजबूत हो रहे भारत और qatar के रिश्ते। supreme court का राजनीतिक दलों को बड़ा झटका, चुनावी चंदे पर चला चाबुक। supreme court ने इलेक्टोरल बॉन्ड पर लगाई रोक। किसान आंदोलन का आज तीसरा दिन, किसान रेलवे ट्रैक पर बैठे हाथों में झंडे लेकर जमकर किया विरोध। आज फिर किसान और सरकार के बीच हुई बातचीत। INDIA गठबंधन को झटके पर झटका, अब Farooq Abdullah ने Jammu Kashmir में अकेले चुनाव लड़ने का किया ऐलान, तो दिल्ली में कांग्रेस की भी सभी सातों सीटों पर तैयारी। Delhi jal board की CAG report में बड़ा खुलासा, केजरीवाल सरकार ने किया पैसों का दुरुपयोग, खातों में गड़बड़ी, बड़े एक्शन की तैयारी। आज खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात प्रधानमंत्री मोदी के qatar दौरे की। यूएई की यात्रा के बाद qatar के दौरे पर पहुंचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने qatar के सबसे शक्तिशाली इंसान अमीर तमीम बिन हमद से मुलाकात की है। ये वही अमीर है जिनके साथ pm modi की एक मुलाकात के बाद भारत के पूर्व नौसैनिकों की रिहाई का रास्ता साफ हो गया था। qatar के अमीर ने pm modi का रेड कारपेट welcome किया। pm modi का qatar में भव्य स्वागत हुआ। इस मौके पर pm modi ने कहा कि भारत और qatar के रिश्ते मजबूत हो रहे हैं। qatar शेख के साथ एक अद्भुत मुलाकात हुई। हमने भारत qatar संबंधों की समीक्षा की और विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग को गहरा करने के तरीकों पर भी चर्चा की है। भारत और qatar के रिश्ते pm modi के सानिध्य में कैसे मजबूत हो रहे हैं?
देखिए, मुझे तो वो चेहरे नजर आ रहे हैं जब ये तबलीगी जमात के ऊपर कोरोना फैलाने का इल्जाम लगाया जा रहा था, तो यही केजरीवाल के माइनॉरिटी कमीशन के अध्यक्ष जफर इस्लाम वो कह रहे थे कि qatar से आंधी आएगी, वहां से सेना आएगी, मोदी को तबाह कर देगी।
फिर ये तथाकथित पत्रकारों का जत्था जो चेहरे बना बना करके कह रहा था कि कहां है छप्पन इंच का सीना, हमारे कहते थे हमारे नेवी ऑफिसर्स, हमारे सैनिक पुलवामा में मारे जाते हैं लोग पाकिस्तानी ब्लास्ट में, टेररिस्ट अटैक में, तब हमारे नहीं, तब मोदी के। लेकिन जब आपको अपने ही देश के खिलाफ प्रपंच करना हो तो हमारे नौसेना के अधिकारियों को मौत की सजा दे दी गई है, कैसे वापस लाएंगे? अभी वापस लाओ। काले पड़ गए चेहरे इन लोगों। जिस तरीके से ये तीन दिन का जो दौरा वेस्ट एशिया का हुआ है, वो तमाम नैरेटिव कोई ट्विटर पे शेयर कर रहा था, वहां के अखबारों के क्लिपिंग्स, हर जगह मोदी छाए हुए हैं। जिस लोकप्रिय प्रधानमंत्री को ये लोग एंटी मुस्लिम, एंटी इस्लाम घोषित करने की कोशिश में लगे हुए थे पिछले दस सालों में, उनका चेहरा आज काला हो गया है। प्रधानमंत्री मोदी हिंदुस्तान को एक दूसरे पेडेस्टल पर लेके जाना चाह रहे हैं और हिंदुस्तान में कुछ बैठे ऐसे गद्दार हैं जो प्रधानमंत्री को नीचा दिखाने के लिए हिंदुस्तान की भी गरिमा पे दांव लगा रहे हैं।
जी, अब बात supreme court के आज के एक बड़े फैसले की। लोकसभा चुनाव के पहले supreme court ने तमाम राजनीतिक दलों को करारा झटका दिया है। supreme court ने चुनावी बॉन्ड पर रोक लगा दी है, जिसे अप्रैल 2019 से लागू किया गया था। supreme court ने अपने फैसले में कहा कि आम जनता का कर्तव्य है कि वो सरकार से सवाल पूछे। कोर्ट का कहना था कि चुनाव बॉन्ड की योजना सूचना के अधिकार यानी आरटीआई के खिलाफ है। कोर्ट ने चुनाव आयोग से कहा कि वो 2019 से अब तक की जानकारी तलब करे। बॉन्ड जारी करने वाले एसबीआई को ये जानकारी देनी होगी कि अप्रैल 2019 से लेकर अब तक कितने लोगों ने कितने कितने रुपए के चुनावी बॉन्ड खरीदे। एसबीआई तीन हफ्ते में ये जानकारी देगी, उसके बाद चुनाव आयोग जनता तक ये जानकारी पहुंचाएगा। ये supreme court का फैसला सभी राजनीतिक दलों के लिए झटका है, पर कांग्रेस पार्टी इतना जश्न क्यों मना रही है?
देखिए, कांग्रेस पार्टी जब भी हारती है, जब भी इनको हार का सामना करना पड़ता है, ये मॉरल विक्ट्री वाले मोड में चले जाते हैं। बचपन में स्कूल में होता था ना कंसोलेशन प्राइज, ये बंगाल में हारे, बंगाल में एक भी सीट नहीं जीते, सारी की सारी सीट ये लोग हार गए, एक भी सीट नहीं। ममता बनर्जी से हार के ये बैठ गए। rahul gandhi ट्वीट करते हैं कि हम जीत गए, ये हमारी मॉरल विक्ट्री है कि भारतीय जनता पार्टी वहां पे सरकार नहीं बना सकती। तो जिन लोगों की बुद्धि इस तरह से खत्म हो गई है, वो दरअसल नैरेटिव क्रिएट करना चाह रहे थे कि ये सरकार को बहुत बड़ा झटका है। मैं कुछ दलाल पत्रकारों को देख रहा था, दलाल चैनलों को, उसके रिपोर्टर सरकार को झटका, सरकार। भाई कांग्रेस पार्टी बहुत ज्यादा अपने आप को सत्य हरिश्चंद्र बता रही है। आप ये बताओ, ये बॉन्ड इतने ही खराब थे तो आपने पैसे क्यों लिए? अगर बॉन्ड के प्रति आपका विरोध है तो आपने पैसे क्यों लिए? ये कट्टर ईमानदार arvind kejriwal पता नहीं कहां कहां से पैसे लाता है, कहां कहां घोटाले करता है। ये भी आज जो है वो बोल रहा है कि हमारी जीत हुई, बहुत मांग थी। इलेक्ट्रोल बॉन्ड से तुमने भी पैसे लिए, बीजेपी ने भी लिया, कांग्रेस ने भी लिया, टीडीपी ने भी लिया, डीएमके ने भी लिया, ममता बनर्जी ने भी लिया, आम आदमी पार्टी ने भी लिया, कौन बचा हुआ है? तो ये फैसला सबके लिए झटका है, सबके लिए झटका है। एक काम अगर supreme court ने और कर दिया होता कि जितने जितने पैसे तुमने लिए सब वापस करो, तब अकल ठिकाने आती। लेकिन एक बात कहना पड़ेगा, पॉलिटिकल पार्टी ही क्यों? पॉलिटिकल पार्टी की कमाई का सोर्स क्या है, ये जनता की जानने का अधिकार है। क्यों? क्योंकि वो पब्लिक में रहते हैं, पब्लिक की जीवन को वो बाकायदा डायरेक्शन देते हैं। ब्यूरोक्रेट्स, जजेस, इनके भी इनकम के बारे में पता होना चाहिए देश को। तो चीफ जस्टिस ऑफ INDIA से ये गुजारिश है कि आरटीआई इतना ही सैक्रोसेंट है कि अधिकारियों पे लागू होगा, पॉलिटिकल पार्टी पे लागू होगा, तो supreme court पे क्यों नहीं लागू होगा? ये हम भी तो जाने कि हमारे जजेस क्या करते हैं, नहीं करते हैं। इतनी बड़ी बड़ी जमीनें कहां से आती हैं उनको? रिटायरमेंट के बाद बिल्कुल आलीशान जिंदगी वो कैसे जीते हैं? तो ये एक तरफा काम नहीं चलेगा। मैं तो इस बात को कब से कह रहा हूं कि देश के हर पत्रकार को एनुअल अपना वो डिक्लेयर करना चाहिए कितना सेट है क्या, पूरे खानदान का।
ताकि ये मालूम चल सके कहीं दलाली तो नहीं कर रहे हैं। भाई ऑफिसर्स को पकड़ते हैं हम लोग, तो ये supreme court का फैसला स्वागत योग्य है लेकिन अधूरा है।
अब बात किसान आंदोलन की। किसान आंदोलन का आज तीसरा दिन रहा। किसानों ने आज रेलवे ट्रैक का घेराव किया। अच्छी खासी तादाद में किसान रेलवे ट्रैक पर बैठे नजर आए। हाथों में झंडा लेकर जमकर बवाल भी काटा। सभी बॉर्डरों पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। पुलिस एक्शन में है तो किसान जिद पर अड़े हुए हैं। किसान आंदोलन के बीच भारतीय किसान यूनियन ने मजदूर यूनियनों के साथ मिलकर 16 फरवरी को भारत बंद का ऐलान किया है। तो वहीं आज किसान और सरकार के बीच में तीसरे दौर की बातचीत भी हुई है। आज तीसरे दौर की बातचीत हुई है, क्या कोई सॉल्यूशन निकल पाएगा?
अरे इसका कोई सोल्यूशन नहीं निकलने वाला। पिछली बार भी चला था, हम लोग शुरुआती दौर से करें, भाई ये सोल्यूशन मांगने के लिए थोड़ी आए हैं, और ना ही इनका डिमांड दुनिया की कोई भी सरकार पूरी कर सकती है। इनके डिमांड के मुताबिक किसानों के हर प्रोडक्ट को msp दे दो, 40 लाख करोड़ रुपए का खर्च आएगा। बजट ही हमारा 45 लाख करोड़ रुपए का है। ये अन्नदाता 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 मुफ्त में देता है क्या कोई अनाज? और ये मैं तो सुन रहा था कि भाई वो लोग कह रहे हैं कि, कि भाई तो हमारा अनाज मत खाओ, नहीं खाना है, तुम लोगों के चक्कर में टैक्स पेयर्स का पैसा जाता है, तुमको सब्सिडी मिलती कहां से है? कोई कुछ बोलता नहीं है। मीडिया एक अलग वामपंथी विचारधारा के गिरफ्त में फंस के ये इस तरह की बातें करते हैं। भाई तुम्हें कोई भी सहूलियत दी जाती है, वो पैसा किसका है? बड़े बने आए अन्नदाता। तो कल जो कपड़े पहने हुए हो तो बुनकरों का कपड़ा छोड़ दो, क्योंकि उनको तो msp नहीं मिलता। जो मोची जूते चप्पल बनाता है, जो कंपनियां जूते चप्पल, उनको तो सब्सिडी नहीं मिलता, छोड़ दो पहनना। ये भाड़े के लाए हुए टट्टू हैं कांग्रेस पार्टी और आम आदमी पार्टी चुनाव से पहले तमाशा कर रही है। और मैं बार बार कहता हूं, ये होशियार दुश्मन ज्यादा बेहतर है मूर्ख दोस्त से। कर दी मूर्खता, एक नेता आ गया सामने, वो तो पता नहीं कोई कुकुरमुत्ते की तरह नेता बाहर आ रहे हैं, पता नहीं कौन कौन से कौन कौन है। कह रहा है कि जो मंदिर की वजह से, देखिए दर्द कहां है, मंदिर की वजह से मोदी का ग्राफ बड़ा ऊंचा चला गया है, उस ग्राफ को नीचे करने आए हैं। तो उनका मकसद तो चुनाव है। कांग्रेस पार्टी आम आदमी पार्टी से पैसे लेकर के ये लोग तमाशा कर रहे हैं और पूरी मीडिया जो है वो ढिम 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 वो अपना डमरू बजा रही है। हाय रे अन्नदाता, भाई पैसे कहां से आ रहे हैं, कौन दे रहा है, इसका ये जर्नलिज्म का हिस्सा नहीं है। तो ये देखिए बहुत ही आदत आपने खराब की है सरकार ने।
कोई एक्शन आपने नहीं लिया। ये लाल किले के ऊपर जो नौटंकी कर रहे थे, इन लोगों को पकड़ पकड़ के जेल के अंदर डाले हुए हो तो दो साल तीन साल अपने आप अकल ठिकाने आ गई तो कोई आता नहीं। जितनी आप बात करेंगे बात मानेंगे ही नहीं वो। supreme court की बात नहीं मानेंगे वो, नेताओं की क्या बात करेंगे। तीन मंत्री भेजो, पांच मंत्री भेजो, भाई कोई बातचीत करके सोल्यूशन निकालने थोड़ी आए हैं। तो बीमारी कुछ और है, इलाज कुछ और हो रहा है, तो कोई समझौता नहीं होने वाला है। ये बदमाशी करेंगे, ये तोड़फोड़ करेंगे, ये अराजकता फैलाएंगे, दुनिया भर में देश को बदनाम करेंगे।
जी, तो किसान आंदोलन को लेकर विपक्ष की गंदी राजनीति सामने आ रही है, तो वहीं जैसे जैसे लोकसभा चुनाव नजदीक आता जा रहा है वैसे वैसे INDIA Alliance के साथ ही एक एक कर अलग होते दिख रहे हैं। आज की ताजा अपडेट ये है कि Jammu Kashmir के पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता Farooq Abdullah ने कहा है कि उनकी पार्टी अपने दम पर लोकसभा चुनाव लड़ेगी, गठबंधन का कोई सवाल ही नहीं है। तो वहीं दिल्ली में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस में लड़ाई बढ़ती जा रही है। आपके बाद कांग्रेस ने भी सभी सात सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रखी है। कांग्रेस पार्टी का कहना है कि दिल्ली में पार्टी बेहतर स्थिति में है। अब Farooq Abdullah भी कह रहे हैं कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगे। कहां गई विपक्षी गठबंधन?
देखिए, ये गठबंधन था ही नहीं। ये तमाम लोग दलाल पत्रकारों का, ये जो टेलीविजन चैनल से भगाए गए लोग हैं, ये टेलीविजन चैनल के ऊपर भी बहुत सारे बड़े बड़े पत्रकारों को मैं देखता हूं, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, कल्पना। भाई आप विश्लेषण करते हो कि अपने फ्रस्ट्रेशन को विश्लेषण के रूप में दुनिया के सामने प्रस्तुत करते हो। capital tv के दर्शक पहले से अवेयर है, जब से इसकी घोषणा हुई तब से ही हम लोग कहते आ रहे हैं ये इम्पॉसिबल है, ये पॉसिबिलिटी है ही नहीं। चुनाव आते आते सब आपस में ही एक दूसरे के साथ चलेंगे। मैं कई बार कह चुका हूं, ये इंडी गठबंधन में जितने भी लोग हैं सबके पास खंजर है, जिसको जब मौका मिलेगा वो एक दूसरे के पीठ में भोंकेंगे अंदर। वही हो रहा है। आज बारी जो है Farooq Abdullah की आ गई, पहले बा-, बाकी लोगों की बारी पहले आ गई, अब केजरीवाल की भी बारी आ जाएगी, क्योंकि अब कांग्रेस पार्टी कह रही है कि बहुत बेइज्जती हो गई। भाई बेइज्जती करवाने के लिए आप बाजार में खड़े हो तो फिर आपकी बेइज्जती तो होगी ही। आपको भीख का टुकड़ा दे रहा था, खुद माल खा लिया छह सीट, बोला एक टुकड़ा ले लो तुम, और गठबंधन करना है तो। और सबसे मजेदार बात क्या, सारे लोग कांग्रेस पार्टी को बेइज्जत भी कर रहे हैं और साइमल्टेनियसली ये भी कह रहे हैं कि हम अभी भी INDIA के पार्ट हैं। There is no more India, ये जो बच गया है कुनबा, ये दरअसल पुराना यूपीए है, तो इसका नाम यूपीए ही होना चाहिए।
जी, आज की आखिरी खबर में बात केजरीवाल सरकार की बड़ी धांधली की। Delhi Jal Board की CAG report सामने आई है, जिसमें कई बड़े बड़े खुलासे हुए हैं। रिपोर्ट में कई अनियमितताएं मिली हैं। CAG की report 2017-18 में Delhi Jal Board के खातों में अनियमितताओं को उजागर कर रहा है। इस रिपोर्ट को दिल्ली सरकार के साथ शेयर भी किया गया है। रिपोर्ट में जहां राजस्व सेक्शन ने बकाये को लगभग 9,000 करोड़ रुपए के रूप में लिस्ट किया है, वहीं बोर्ड के खातों में ये आंकड़ा लगभग 2,800 करोड़ रुपए है, यानी इसमें 6,000 करोड़ रुपए से अधिक का अंतर है। क्या कुछ CAG की रिपोर्ट में लिखा गया है?
खा गए, डकार गए, 6000 करोड़ रुपया कहां है किसी को मालूम ही नहीं है। और जब इनसे कहा गया कि भाई CAG की रिपोर्ट, तो केजरीवाल भारत की राजनीति का नटवर लाल है, इसने फौरन आतिशी मार लेना वो कहा कि भाई 2008 से ऑडिट करवाया जाए। अरे भाई जो पड़ा हुआ है, जो सवाल पूछा जा रहा है वो तो बताओ। तो आप चले गए एलजी के पास कि 2008 से जो है सारी चीजों का ऑडिट किया जाए। एलजी साहब ने मना कर दिया कि जो पड़ा हुआ है उसको तो असेंबली के अंदर पेश करो। पैसे गायब हो जा रहे हैं, कहां जा रहा है? ये तो खुद को कहता है कि भाई ये मैं तो इनकम टैक्स कमिश्नर था, जो कभी था नहीं। कहता है कि मैं पढ़ा लिखा हूं। भाई क्या कर रहे हो, नौसिखिए हो, क्या हो? तो ये फरेब जो है आम आदमी पार्टी की राजनीति का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। कितने कितने केसेस में ये फंसता चला जा रहा है, इसको, इसको, इसकी भी काउंटिंग जो है वो भूल चुका होगा। कारण अभी तो ये आया है, दो दिन के बाद राउज एवेन्यू कोर्ट में जाना है। ईडी के समन का जो निरादर किया है इसने, उस पर फैसला होना है। और उसके दो दिन बाद वापस ईडी ने छठा समन भेजा है। अब कैसे ये व्यक्ति अपने आप को कट्टर ईमानदार कहता है, इसके लिए तो इसको बाकायदा इनाम मिलना चाहिए।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।